स्वागत है आपका मेरी एक और नई वीडियो में और आज इस वीडियो में आप देख सकते हैं मेरे साथ है the all new Bajaj Pulsar N125 और आज की इस वीडियो में मैं आपको इसके सारे कलर ऑप्शन दिखाने वाला हूं। तो जी हाँ, सबसे पहले मैं आपको बता दूं N125 total दो वेरिएंट्स में मिलने वाली है। बेस मॉडल है इसका एलईडी डिस्क वेरिएंट जो आज हमारे साथ अभी अवेलेबल है। यहाँ पर आपको टोटल चार कलर ऑप्शन मिल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर एक और वेरिएंट आता है जहाँ पर आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिल जाती है, उसका नाम है एलईडी डिस्क ब्लूटूथ वेरिएंट। उसमें आपको तीन कलर ऑप्शन मिल जाते हैं। तो इस वीडियो को एंड तक पूरा जरूर देखना अगर आप इन बाइक्स के सारे कलर ऑप्शन देखना चाहते हैं तो। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और बात कर लेते हैं कलर ऑप्शन के बारे में। पहले मैं आपको इसका बेस मॉडल दिखाता हूं जहां पर आपको चार कलर ऑप्शन मिलते हैं। यह है इसका ब्लैक कलर, तो कंप्लीट फ्रंट प्रोफाइल आप देख सकते हैं। भाई बेस मॉडल में भी आपको एलईडी लाइट सेटअप मिलने वाला है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। बाकी हेडलैम्प्स के अराउंड आप देख सकते हैं इस तरीके के आपको इंसर्ट्स मिल जाएंगे। यहाँ पे रेड कलर की आप हाईलाइट्स देख सकते हैं। सेम आपको ये सस्पेंशन के अराउंड भी इस तरीके के ये इंसर्ट्स मिल जाएंगे। रिम्स पे आप देख सकते हैं रेड कलर की आपको हाईलाइट्स मिल जाएंगी। और भाई बेस मॉडल में ही भी आपको ये डिस्क ब्रेक्स मिलने वाले हैं, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। बाकी साइड प्रोफाइल में आप कंप्लीट लुक देख सकते हैं इस ब्लैक कलर का। तो ये आपको ब्लैक कलर कैसा लग रहा है? ब्लैक कलर ऑब्वियसली काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी माना जाता है जब इसके साथ ये रेड कलर की आपको हाईलाइट्स मिलती हैं तो। बाकी आप देख सकते हैं पल्सर की आपको थ्री डी बैजिंग मिल जाएगी। टैंक एक्सटेंडर आप देख सकते हैं। यहाँ पे ग्राफिक्स देखेंगे ना तो ग्राफिक्स आपको इस तरीके के मिलेंगे। फॉर्ज्ड कार्बन का यूज़ किया गया है तो काफ़ी अच्छे ग्राफिक्स लगने वाले हैं। साढ़े नौ लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है। बाकी आपको भाई किक का ऑप्शन बेस मॉडल में भी मिलेगा और टॉप एंड मॉडल में भी मिलेगा। स्प्लिट टाइप की आपको सीट्स मिलती हैं। यहाँ पे अगेन इस तरीके के आपको ग्राफिक्स मिलने वाले हैं। सिल्वर कलर फिनिशिंग के आपको ग्रैब हैंडल्स मिल जाएंगे। तो ये तो पहला कलर ऑप्शन है। उसके अलावा बेस मॉडल में आपके पास ये ब्लू कलर का ऑप्शन मिल जाता है। तो सबसे पहले कंप्लीट साइड प्रोफाइल का लुक देख सकते हैं इस ब्लू कलर का। यहाँ पर भी अगेन पल्सर की आपको थ्री डी बैजिंग मिल जाएगी। एंड ग्राफिक्स के बारे में बात करें तो यहाँ पे डुअल टोन आपको ब्लू का शेड मिल जाएगा, प्लस सिल्वर कलर की हाईलाइट्स मिलने वाली है। एंड यहाँ पे अगेन वहाँ पे ब्लैक कलर का मिलता है, यहाँ पे ब्लू कलर का आपको ये इंसर्ट्स मिल जाएंगे, सिल्वर कलर के ग्रैब हैंडल्स मिल जाएंगे। तो ये सेकंड कलर ऑप्शन है। बात करें भाई बेस मॉडल है ना ये, तो यहाँ पे जो इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो आपको इस तरीके का मिलेगा। यहाँ पर आपको ये एलसीडी मिलेगी एंड यहाँ पर आपको कुछ वार्निंग साइन इंडिकेशंस वगैरह मिल जाएंगे। तो ये मैंने आपको दिखाया बेस मॉडल में इस तरीके का आपको क्लस्टर मिलता है। बाकी टॉप एंड मॉडल जब दिखाऊंगा तो वहाँ पे फुल्ली डिजिटल आपको क्लस्टर मिलता है, वो मैं आपको दिखा दूंगा। तो ये तो दो कलर ऑप्शन दिखा दिए। इसके अलावा आपको बेस मॉडल में दो और कलर ऑप्शन मिलते हैं। यह है इसका व्हाइट कलर और रेड वाइन कलर। डिटेल में बात करेंगे एक एक कलर ऑप्शन के बारे में। सबसे पहले मैं आपको व्हाइट कलर ही दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे हेडलैम्प्स के अराउंड आप देख सकते हैं ये व्हाइट कलर के आपको इंसर्ट्स मिल जाएंगे। सस्पेंशन के अराउंड यहाँ पे व्हाइट कलर के आपको इंसर्ट्स मिल जाएंगे, जहाँ पे ये काइंड ऑफ पिंक कलर का आपको शेड मिलेगा। जी हाँ, ये रेड नहीं है, ये मैजेंटा या फिर पिंक कलर का ऑप्शन है। बाकी रिम्स पे भी आप देख सकते हैं इस तरीके के आपको ग्राफिक्स मिल जाएंगे।
साइड प्रोफ़ाइल में कंप्लीट लुक आप देख सकते हैं व्हाइट कलर का कुछ इस तरीके का आएगा। थ्री Pulsar की आपको ब्रांडिंग मिल जाती है एंड स्प्लिट टाइप की आपको सीट्स मिल जाएँगी। और उसी के साथ एक चीज़ मैं आपको दिखाना भूल गया था, भाई बेस मॉडल में भी आपको ये मोबाइल चार्जिंग का प्रोविज़न मिलता है यूएसबी टाइप है चार्जिंग पोर्ट मिल जाएगा क्लस्टर ऑलरेडी मैंने आपको दिखा दिया। तो ये तो इसका व्हाइट कलर है। इसके अलावा आपके पास एक ये रेड वाइन कलर का भी ऑप्शन मिल जाता है, जो कि आपको ऑब्वियसली टॉप एंड मॉडल में भी मिलेगा, लेकिन वहाँ पे ग्राफिक्स थोड़े से चेंज हो जाएँगे। बाकी अभी बेस मॉडल के बारे में ही बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे अगेन आप देख सकते हैं हेडलैम्प्स के अराउंड इस तरीके के इंसर्ट्स मिलेंगे, जो कि रेड वाइन कलर के मिलते हैं। कंप्लीट लुक आप देख सकते हैं इस रेड वाइन कलर का। साइड प्रोफ़ाइल का लुक भी आप देखेंगे, थ्री Pulsar की आपको ब्रांडिंग मिल जाती है। तो आपको बेस मॉडल में कौन सा कलर सबसे ज़्यादा पसंद आया, नीचे कमेंट सेक्शन में बताना। तो मैंने आपको N125 के बेस मॉडल के तो चारों कलर ऑप्शन दिखा दी और अब बारी आती है जो इसका टॉप एंड मॉडल है एलईडी डिस्क ब्लूटूथ वेरिएंट, उसके तीन कलर ऑप्शन जो आपको मिलेंगे उसको दिखाने की। सबसे पहले तो आप देख सकते हैं ये इसका पर्पल कलर। तो जी हाँ, फाइनली बजाज ने पर्पल कलर को Pulsar में रीइंट्रोड्यूस कर दिया है। हालाँकि यहाँ पे जो पर्पल कलर की शेड है उसको यहाँ पे थोड़ा सा चेंज किया गया है। बाकी डिटेल में बात करें इस कलर के बारे में तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हेडलैम्प्स के अराउंड इस तरीके के यहाँ पर आपको इंसर्ट्स मिलेंगे। यहाँ पर हेक्सागोनल कार्बन फाइबर टाइप का टेक्सचर मिल जाता है। हालाँकि ये फॉल्स कार्बन फाइबर टेक्नोलॉजी को यूज़ किया है बजाज ने। यहाँ पे सस्पेंशन के अराउंड आप देख सकते हैं पर्पल कलर के इंसर्ट्स मिलेंगे। व्हील्स पे आप देखेंगे जो ग्राफिक्स हैं ये अगेन पर्पल कलर के हो जाते हैं। तो अगेन ये आप देख सकते हैं कंप्लीट साइड प्रोफाइल का लुक। पर्पल कलर में आपको ये बाइक कैसी लग रही है नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। यहाँ पे आप देखेंगे ना जो बेस मॉडल है उसके कंपैरिजन में ग्राफिक्स थोड़े बहुत आपको चेंज मिलेंगे। थ्री आपको Pulsar की ब्रांडिंग मिलती है। बाकी अगेन यहाँ पर आप इस तरीके का टेक्सचर देख सकते हैं जो कि आपको मिल जाएगा इस टॉप एंड मॉडल में। तो ये पर्पल कलर आपको मिल जाता है जो कि आपको काफ़ी जगह देखने को मिलेगा। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर भी आपको पर्पल कलर का शेड मिलेगा। ग्रैब हैंडल आपको सेम मिलेंगे kind of off white colour के। तो ये कंप्लीट लुक हो गया इस पहले कलर का जो कि आपको टॉप एंड मॉडल में मिलता है। इसके अलावा यहाँ पर आपको एक ये रेड वाइन कलर भी मिल जाता है। जी हाँ, रेड वाइन कलर आपको बेस मॉडल में भी मिलता है, लेकिन यहाँ पे जो रेड वाइन कलर है ना उसके ग्राफिक्स थोड़े से चेंज हो जाते हैं। डिटेल में बात करें तो यहाँ पे भी इसका आप कंप्लीट फ्रंट प्रोफाइल का लुक देख सकते हैं। हेडलैम्प्स के अराउंड इस तरीके के इंसर्ट्स मिलेंगे। यहाँ पे सेम आपको रेड वाइन कलर के इंसर्ट्स मिल जाएंगे। यहाँ पे सस्पेंशन के अराउंड ग्राफिक्स आपको यहाँ पे रिम्स पे मिल जाएंगे। टैंक एक्सटेंडर आप देख सकते हैं। यहाँ पर Pulsar की थ्री आपको बैजिंग मिल जाती है। साढ़े नौ लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाती है। स्प्लिट टाइप की आपको सीट्स मिलेंगी। यहाँ पे Pulsar भी लिखा हुआ है। बाकी इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के बारे में बात करें तो जैसे कि मैंने आपको बताया जो टॉप एंड मॉडल है वहाँ पर आपको फुल डिजिटल क्लस्टर मिलेगा। तो इस तरीके का इंटरफेस आता है। जैसे ही आप इग्निशन ऑन करते हैं तो फुली डिजिटल आपको क्लस्टर मिलता है ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ। Incoming call and SMS alert जैसे आपको फीचर्स मिल जाएंगे। आइडल स्टार्ट स्टॉप मिलता है, इंटीग्रेटेड स्टार्टर वाला फीचर मिलता है। बाकी भाई डिटेल में अगर आप जानना चाहते हैं इस बाइक के बारे में तो डिटेल वीडियो ऑलरेडी चैनल पर लाइव है। एंड भाई ये इसका थर्ड कलर ऑप्शन है जो कि नियॉन कलर है।
तो ये कलर आपको कैसा लग रहा है नीचे कमेंट सेक्शन में बताना। इसके बारे में बात करें तो भाई इस तरीके के आपको इंसर्ट्स मिलेंगे हेडलैम्प्स के अराउंड, सस्पेंशन पे, व्हील्स पे। तो भाई जो भी बॉडी कलर आपको मिल रहा है उसी के ग्राफिक्स आपको मिल जाएंगे बाइक्स पे ओवरऑल देखने को। बाकी कंप्लीट इसका भी आप लुक देख सकते हैं, यहाँ पर नियॉन एंड ग्रे कलर का यूज़ किया गया है। पेंट स्कीम आप देखेंगे तो ये नार्डो ग्रे कलर जिसे हम बोलते हैं, तो वो आपको कलर देखने को मिलेगा इस थर्ड कलर ऑप्शन में। इसका कंप्लीट लुक आप चेकआउट कर सकते हैं। तो ये तीन कलर ऑप्शन आपको मिल जाएंगे इस n125 में टॉप एंड मॉडल में, और चार कलर ऑप्शन मिलेंगे इसके बेस मॉडल में। तो कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो एंड कैसी लगी Bajaj Pulsar n125, नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। एंड हाँ, इस वीडियो को एंड करने से पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, क्योंकि Bajaj Pulsar n125 का काफ़ी सारा कंटेंट आने वाला है इस चैनल पर। तो चलिए इस वीडियो को मैं यहीं पर एंड करता हूँ। तो गाड़ी चलाते समय सीट बेल्ट और बाइक चलाते समय हेलमेट लगाने में बिल्कुल ना शर्माएं, ये आप ही की सेफ्टी के लिए है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, थैंक यू.